हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो देखिए मैंने क्वेश्चन नंबर फाइव अपलोड कर दिया है, आसान सी आसान टिक मैंने दे रखा है, आप लोग जाकर देख सकते हैं। अदरवाइज कोई भी चैप्टर आप लोगों को समझ में नहीं आता है तो आप लोग कमेंट्स हमें करके हमें बताएं कि सर ये चैप्टर हमें समझ में नहीं आता है, उस चैप्टर का भी वीडियो मैं बनाकर अपलोड कर दूंगा। तो देखिए आप लोग विलम्ब मत कीजिए। तो देखिए आप लोग तैयार हो जाइए, आज हम सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव और आप लोग भी कॉपी और पेन उठा लीजिए। आज हम सॉल्व करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर फाइव यानी Exercise 11.3। और आप लोगों से पूछ लेता हूँ, प्रिंस और अंकुर कैसे हैं आप लोग?
ठीक है सर।
अच्छा, आप लोगों को क्वेश्चन नंबर फोर समझ में आ गया था?
Yes sir.
और यानी कहने का मतलब ये क्वेश्चन नंबर वन टू थ्री फोर तो आप लोगों को समझ में आ गया?
Yes sir.
तो आज हम क्वेश्चन नंबर फाइव सॉल्व कर रहे हैं, आप लोग ध्यान से देख लीजिए और आप लोग भी सॉल्व करेंगे। ओके?
Yes sir.
तो चलिए यहाँ पर हम एक बार पढ़ लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। इन्होंने क्या कहा है, यहाँ पर इन्होंने कहा है Daniel is painting the wall and ceiling of a cuboidal hall with length, और यहाँ पे इन्होंने कहा width and height of fifteen metre, ten metre and seven metre respectively. उसके बाद क्वेश्चन इन्होंने ये कहा from each can of paint hundred metre square of area is painted, how many cans of paint will she need to paint the room. यानी सबसे पहले आप क्वेश्चन को हम समझा देते हैं इन्होंने क्या कहा है।
सर अब इसका थोड़ा हिंदी भी समझा दीजिए।
अच्छा, हिंदी भी समझना आप लोगों को?
Yes sir.
तो चलिए आप लोगों को हिंदी भी समझा लेते हैं और आप लोग भी समझ लीजिए क्वेश्चन इन्होंने क्या कहा। इन्होंने कहा है डेनियल एक ऐसे घनाभकार कमरे की दीवारों को और छत को ऐसे पेंट कर रहा है जिसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः इन्होंने यहाँ पर दे रखा है पंद्रह मीटर, दस मीटर, सात मीटर है। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन इन्होंने ये कहा है पेंट की प्रत्येक कैन की सहायता से सौ मीटर वर्ग क्षेत्रफल को पेंट किया जा सकता है। उसके बाद क्वेश्चन इन्होंने ये कहा तो कमरे के लिए उसे पेंट की कितनी कैनों की आवश्यकता होगी, आप लोगों को यही बताना है। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर करेंगे क्या, जो जो गिवन है, यहाँ पर गिवन क्या क्या है यहाँ पर आप देख सकते हैं, हम बता देते हैं। यहाँ पर गिवन है लेंथ, विड्थ और हाइट, ये सब हम लिख लेते हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, एरिया निकालेंगे। तो चलिए हम सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को और आप लोग पेन और कॉपी उठा लीजिए। तो सबसे पहले यहाँ पर हम क्या करेंगे, हेयर लिख देते हैं, हेयर, और यहाँ पर लिखेंगे लेंथ। देखिए वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, आप स्टेप स्टेप बाय स्टेप देखते रहिएगा तभी आप लोगों को समझ में आएगा। तो यहाँ पर लिख लीजिएगा लेंथ ऑफ, यहाँ पर लिखेंगे वॉल। तो लेंथ ऑफ वॉल को डोनेट करते हैं एल से, आप लोग भी डोनेट कर लीजिएगा। इक्वल टू इन्होंने बुक में कितना दिया है, फिफ्टीन मीटर, तो यहाँ पर लिख देंगे हम फिफ्टीन मीटर और यहाँ पर लिखेंगे विड्थ।
विड्थ ऑफ वॉल। तो विड्थ ऑफ वॉल को डिनोट करते हैं यहाँ पर वी से, इक्वल टू इन्होंने बुक में कितना दिया है 10 मीटर। ऑलरेडी इन्होंने बुक में दे रखा है, आप लोग देख के भी लिख सकते हैं। और यहाँ पे लिखेंगे एंड, यहाँ पे लिखेंगे हाइट, हाइट ऑफ, यहाँ पे लिखेंगे वॉल। तो हाइट को हम डोनेट करते हैं एच से, यहाँ पर लिख देंगे ब्रैकेट में एच। इन्होंने कितना दे रखा है बुक में, यहाँ पर लिख देते हैं 7 मीटर। इतना आप लोगों को समझ गया, समझ में आ गया तो अगला स्टेप भी आप लोग लिख सकते हैं। तो चलिए हम बता भी देते हैं आप लोगों को। प्रिंस और अंकुर, इतना आप लोगों को समझ में आ गया?
Yes sir.
तो हम क्या करेंगे यहाँ पर अब टोटल निकालेंगे, ठीक है।
Yes sir.
तो चलिए यहाँ पर कॉपी और पेन उठा लीजिए आप लोग भी। यहाँ पर लिखेंगे देयरफॉर और यहाँ पर लिखते हैं हम टोटल, टोटल यहाँ पर लिखेंगे surface, total surface area of, यहाँ पर लिखेंगे क्लासरूम। ये आसान ठीक है, हम पहले ही बता देते हैं। और यहाँ पे एक रूल्स मिलेगा जो हमने क्वेश्चन नंबर 3 और 2 में करवाया था, वही रूल्स इसमें भी मिलेगा। रूल्स क्या मिलेगा, एल बी, और यहाँ करेंगे प्लस और यहाँ पर लिख देंगे 2, फिर ब्रैकेट में हम लिख देंगे बी एच और यहाँ पे करेंगे प्लस एच एल। ये रूल्स है, आप लोगों को तैयारी करना पड़ेगा या लर्न कर लीजिएगा, आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। तो करना क्या है, यहाँ पे हम वैल्यू पुट कर देंगे, हम बता देते हैं कैसे करेंगे। एल मिला तो एल पे यहाँ पे देख सकते हैं क्या मिला, 15 मीटर है, ठीक है। तो 15 मीटर है तो सबसे पहले यहाँ पर लिख देंगे 15। उसके बाद क्या मिला, बी। तो इन दोनों के बीच में क्या संबंध है, मल्टीप्लाई का, यहाँ मल्टीप्लाई का साइन दे देंगे। बी मिला तो बी में देख सकते हैं कितना है, 10 मीटर है, तो यहाँ पर लिख देंगे 10। उसके बाद क्या मिला, प्लस, यहाँ प्लस कर देंगे। फिर मिला 2, तो 2 को हम एडिट यहाँ पर उतार लेंगे। और उसके बाद देख सकते हैं ब्रैकेट रहते हैं, यहाँ ब्रैकेट हम दे देंगे। उसके बाद देखिए फिर से बी मिला है, तो बी में क्या मिलेगा, 10 मीटर, तो यहाँ पे लिखेंगे 10। फिर यहाँ कर देंगे मल्टीप्लाई, एच मिला तो एच में देख सकते हैं 7 मीटर है, तो यहाँ पे लिख देंगे 7। फिर से मिला प्लस, तो यहाँ प्लस कर देंगे। एच मिला तो एच में फिर 7 मिला, यहाँ पे 7 कर देंगे, फिर मल्टीप्लाई, फिर एल मिला तो एल में देख सकते हैं 15 मीटर है, तो यहाँ पे लिख देंगे 15 और यहाँ पे हम कर देंगे ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अब करेंगे क्या, यहाँ पर हम एक बार क्या करेंगे, यहाँ पर देख सकते हैं, हम बता देते हैं। यहाँ हम मल्टीप्लाई करेंगे, यानी किससे, 15 से 10 में हम मल्टीप्लाई करेंगे, हम आपको बता देते हैं। यहाँ पर हम लिखेंगे 15 10 से क्या मिला, 150।
ठीक है। और उसके बाद क्या मिलेगा, प्लस, तो यहाँ प्लस कर देंगे। उसके बाद क्या मिला, टू आई डी टी हम उतार लेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद ब्रैकेट है तो ब्रैकेट हम दे देंगे। और यहाँ पर देख लीजिए फिर से हम बता देते हैं, टेन से हम मल्टीप्लाई करेंगे सेवन में, तो टेन सेवन से क्या मिलेगा, सेवन टी, यहाँ पर लिख देंगे सेवन टी। उसके बाद मिल गया प्लस, तो यहाँ प्लस कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं, हम बता देते हैं सेवन से फिफ्टीन में मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टीन सेवन से क्या मिल गया यहाँ पर वन हंड्रेड फाइव, यहाँ पर लिख देंगे वन हंड्रेड फाइव। देखिए हम स्टेप बाय स्टेप समझा रहे हैं, आप लोगों को वीडियो पॉज नहीं करना है। तो चलिए हम नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं, हम आपको बता देते हैं। यहाँ पर हम स्टेप बाय स्टेप बता रहे हैं। और यहाँ पर देखिए क्या करना है, वन हंड्रेड फिफ्टी है, इसको आई डी टी हम उतार लेंगे। यहाँ क्या मिलेगा, प्लस, तो यहाँ प्लस कर देंगे। फिर क्या मिला, टू, तो यहाँ पर टू लिख देंगे। और यहाँ पर देखिए ब्रैकेट है, तो ब्रैकेट का मतलब होता क्या है, आप लोगों को पहले ही हम बताए थे मल्टीप्लाई होता है, तो यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देते हैं और इन दोनों को एक साथ हम ऐड कर लेंगे, ठीक है। यानी कहने का मतलब है सेवेंटी और वन हंड्रेड फाइव को हम क्या करेंगे यहाँ पर ऐड कर लेंगे, तो हमें क्या मिल जाएगा यहाँ पर, हम आपको यहाँ पर बता देते हैं वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव मिलेगा। यानी इन दोनों को हमने ऐड किया तो वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव मिल गया, ठीक है। तो चलिए आगे हम सॉल्व कर लेते हैं। आप लोगों को यहाँ तक क्वेश्चन समझ में आ गया तो आगे भी आप सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम आपको बता भी देते हैं यहाँ पर। तो अब करेंगे क्या यहाँ पर, हम बता देते हैं। अब यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे, कैसे करेंगे ये भी हम बता देते हैं आपको। वन हंड्रेड फिफ्टी है, आई डी टी हम यहाँ पर उतारेंगे, ठीक है। और यहाँ पर देख लीजिए किसको मल्टीप्लाई करेंगे, टू से हम मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि मल्टीप्लाई का यहाँ पर साइन है तो हम मल्टीप्लाई करेंगे। टू से हम मल्टीप्लाई करेंगे किसमें, वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव में। तो सबसे पहले यहाँ पे प्लस कर लेते हैं क्योंकि प्लस है, और टू हंड्रेड सेवेंटी फाइव में जब मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, थ्री हंड्रेड, और यहाँ पे लिख देंगे फिफ्टी। आप मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं। और उसके बाद आप क्या करेंगे, इन दोनों को एक साथ हम ऐड कर देंगे। किसको किसको, इन दोनों को एक साथ हम ऐड कर देंगे क्योंकि ऐड का साइन है। तो देखिए वन हंड्रेड फिफ्टी और थ्री हंड्रेड फिफ्टी को जब ऐड करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, यहाँ बता देते हैं फाइव हंड्रेड मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पर लिख दीजिएगा मीटर और यहाँ पर लिख देंगे स्क्वायर। स्क्वायर क्यों देते हैं हम आपको ये भी बताते हैं। जब भी आप एरिया निकालोगे तो उसमें स्क्वायर आपको देना अनिवार्य है, नहीं तो आपका जो सॉल्यूशन है रॉन्ग हो जाएगा। इस चीज़ का आपको ध्यान देना है, ठीक है। तो चलिए अब अगला स्टेप भी लेते हैं इसमें। तो देखिए अब करना क्या है, क्वेश्चन इन्होंने ये पूछा था कि पेंट करने के लिए कितने कैनों की आवश्यकता होगी। तो इन्होंने क्वेश्चन में दे भी रखा था, कितने दिया था यहाँ पर हम आपको बता भी देते हैं। यहाँ पर देख लीजिए, हम आपको बता देते हैं। यहाँ पर इन्होंने दिया था क्वेश्चन में यहाँ पर दिया था हंड्रेड मीटर स्क्वायर है, ठीक है, यानी कहने का मतलब ये है सौ मीटर क्षेत्रफल को पेंट किया जा सकता है। तो हंड्रेड मीटर है यहाँ पर, और हमने यहाँ पर कितना फाइंड किया है पाँच सौ मीटर स्क्वायर। तो हम करें क्या यहाँ पर हंड्रेड में से फाइव हंड्रेड में डिवाइड कर देंगे तो हमें पता लग जाएगा कितने कैनों की आवश्यकता होगी। तो चलिए अब करें क्या, डिवाइड करेंगे, और यहाँ पर हम आपको बता भी देते हैं कैसे करेंगे। यानी कहने का मतलब ये जो हमने एरिया यहाँ पर निकाला है, तो एरिया जब निकाला है तो इसमें हंड्रेड से हम क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे, तो हमें पता लग जाएगा कितने कैन की आवश्यकता होगी। तो यहाँ पर लिखेंगे, अगला स्टेप है नाउ, नाउ यहाँ पर लिखेंगे रिक्वायर्ड, रिक्वायर्ड नंबर ऑफ, और यहाँ पर लिख देंगे कैन। तो यहाँ पर आपको लिखना पड़ेगा एरिया, एरिया ऑफ हॉल, और यहाँ पे करेंगे अपॉन, ठीक है, और नीचे लिख देंगे हम एरिया ऑफ, यहाँ लिखेंगे वन कैन, ठीक है, हम डिवाइड करेंगे, ठीक है। ये तो हमने हॉल का ही निकाला था, और यहाँ पर अब करेंगे क्या, हम आपको बता देते हैं। इतना आप लोग समझ गए तो समझिए आप लोग क्वेश्चन को सॉल्व कर लिए। आगे भी बता देते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पे जो हमने लिखा है total surface area of classroom, तो इसको एडिट लिख लीजिएगा या क्लासरूम के जगह हॉल भी लिख सकते हैं, दोनों ही सेम है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जैसे यहाँ पर हमने लिख दिया एरिया ऑफ हॉल, तो आप समझेंगे यहाँ क्लासरूम है यहाँ हॉल है, ऐसा कोई मतलब नहीं है। यहाँ पर भी क्लासरूम लिख सकते हैं और यहाँ पर भी हॉल लिख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम क्या करेंगे, अब डिवाइड करेंगे, हम आपको भी बता देते हैं। यहाँ पर, यहाँ पर देख लीजिए, तो यहाँ पर करना क्या है, यहाँ पर देखिए एरिया ऑफ हॉल हमने कितना फाइंड किया था, यहाँ पर देख सकते हैं 500 मीटर, तो यहाँ पर लिखेंगे 500, और यहाँ पे डिवाइड है तो यहाँ पे डिवाइड कर देंगे एरिया ऑफ वन कैन, तो वन कैन का इन्होंने बुक में कितना दिया था 100, यहाँ पे लिख देते हैं 100। बस अब करना क्या है, डिवाइड कर देंगे। आप लोगों को समझ में आ रहा है?
Yes sir.
हाँ, तो चलिए अब डिवाइड भी कर लेते हैं। देखिए 100 से हम डिवाइड करेंगे 500 में, तो देखिए दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, और वन फाइव से क्या मिलेगा फाइव, तो यहाँ पर लिख कर कैंसिल कर देंगे, वन फाइव ज़ा फाइव, ठीक है। तो यहाँ पे मिल कितना गया, फाइव कैंस मिल गए, तो यहाँ पर लिख देंगे फाइव, फाइव, और यहाँ पर लिख देंगे कैन. बस यही आपका आंसर है। लेकिन यहाँ पे एक लाइन आपको लिखना भी पड़ेगा, हम आया यहाँ पर आपको बता भी देते हैं। चलिए एक लाइन आपको तो लिखना ही पड़ेगा, जब भी तो आपको पता चलेगा कि हमने क्वेश्चन को सॉल्व किया है, ठीक है। यहाँ पर लिख देते हैं, हैंड्स में लिखेंगे Hence 5 can are, और यहाँ पे लिखेंगे required, are required to paint the room. तो देखिए यही आपका आंसर होगा, आप लोग लिख लीजिएगा। और एक बार और बताते हैं, इस क्वेश्चन को हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम हमने सॉल्व किया है। देखिए बहुत जल्दी मिलते हैं क्वेश्चन नंबर 6 से, जो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाकर आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं और सॉल्व कर सकते हैं। तब तक के लिए बाय।
मैं तो आपसे भी बाय।